हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है Ranju ki Rasoi में। आज बनाएँगे एक कप गेहूँ के आटे से एकदम tasty, क्रिस्पी और कुरकुरा सा नाश्ता। ये नाश्ता झटपट बनकर रेडी हो जाता है और सबको खूब पसंद आएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इस नाश्ते को। ये नाश्ता बनाने के लिए हम गैस पे रखेंगे फ्राई पैन, उसमें एक चम्मच तेल डालेंगे और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। और तेल गर्म हो जाने के बाद उसमें हम एक चम्मच जीरा और दो हरी मिर्च बारीक काट के डालेंगे। यहाँ हमारा कैमरा बंद हो गया था, इसीलिए रिकॉर्ड नहीं हो पाया है। बस तेल गरम करते ही हरी मिर्ची और जीरा डाल देना है, उसको थोड़ा देर भून लेंगे। और भून जाने के बाद उसमें हम एक कप पानी डालेंगे। तो देखिए माप हमें बराबर रखना है, बस एक कप पानी डालना है, हमें जितना आटा डालना है बस उतना ही हमें पानी डालना है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पानी में एक बॉयल आने देंगे। तो देखिए अच्छे से पानी में बॉयल आ गया है। अब एक आलू को ग्रेट करके अच्छे से धो लेंगे साफ पानी से और उसका सारा पानी निचोड़ के आलू को इसमें डाल देंगे और आलू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेंगे। हल्का सा सॉफ्ट हो जाने के बाद इसमें हम एक चम्मच नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और उसके बाद आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके थोड़ी देर के लिए इसको छोड़ देंगे ताकि हमारा आलू थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। बस सॉफ्ट करना है हमें, आलू को एकदम से पकाना नहीं है, थोड़ी देर बस सॉफ्ट करना है। तो देखिए हमारा आलू अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, पानी भी जलकर कम हो गया है। अब इसमें हम एक कप गेहूं का आटा डालेंगे। अब आटे को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए एक कप पानी डाले थे और एक कप ही आटा डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है, मीडियम फ्लेम पे ही अच्छे से इसको मिक्स करते जाएंगे। ये नाश्ता बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो जाता है, बहुत आसान है ये नाश्ता बनाना। तो देखिए आटे को अच्छे से अब मिक्स कर लिए हैं। अब इसको थोड़ी देर के लिए हमें ढककर छोड़ देना है। तो देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसको गैस को बंद करेंगे और ढककर थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। अब हम एक कटोरी लेंगे और कटोरी में आधा कप आटा डालेंगे और आटे में आधा चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, एक चम्मच सफ़ेद तिल डालेंगे और बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और इसमें पानी डाल के इसका एक पतला सा घोल बना लेंगे, इसका एक स्लरी बना लेंगे। तो देखिए अच्छे से इसको घोल लेना है, पानी हमें डाल के बढ़िया से घोल लेना है और अच्छे से देखिए हमारा स्लरी बनकर रेडी हो गया है। तो इसी तरीके से हमें इसका एक पतला सा स्लरी बना लेना है। देख सकते हैं इसी तरीके से हमें बना लेना है। इधर हमारा डो ठंडा हो गया है, ये जो आटे का डो बनाए थे ठंडा हो गया, एक प्लेट में निकाल के उसको अच्छे से हाथों से मसल लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमारा डो थोड़ा सा टाइट रहना चाहिए, हमें गीला नहीं डो चाहिए, इस तरीके से हमारा डो टाइट रहना चाहिए। और देखिए अच्छे से इसको मसल लिए है। अब इसका दो लोई कर लेंगे हम, दो जगह पे देख सकते हैं इस तरीके से दो लोई बना लेंगे और एक लोई को लेंगे, इसको अच्छे से गोल बना लेंगे।
इसका हमें एक रोटी बनाना है, छोटा सा रोटी एक बना लेंगे इसका। तो थोड़ा सा इस पर हम सूखा आटा लगा लेंगे, सूखा आटा लगा के इसको अच्छे से बेल लेंगे। तो हमारा डो थोड़ा सा कड़क है तो किनारी फटेगा, उसका कोई टेंशन नहीं है, आराम आराम से इसको बेल लेंगे। तो देखिए हमें ज़्यादा पतला नहीं रखना है, रोटी जैसा पतला नहीं करना है, हमें थोड़ा सा मोटा ही रखना है। अब इसका किनारी चारों तरफ से कट करके हमें निकाल देना है। तो देखिए इस तरीके से चारों तरफ से इसका किनारी हम कट करके निकाल लेंगे और काट के फिर बीच में से ये चार टुकड़ों में कट कर लेंगे। देखिए इस तरीके से इसको चार टुकड़ों में हम कट कर लेंगे। आप इसको किसी भी शेप में बना सकते हैं, अगर आपको किसी और शेप में बनाना है तो उस हिसाब से आप अपने हिसाब से कोई भी शेप इसका रख सकते हैं। अब एक नाश्ता उसमें से उठाएंगे, इसी तरीके से स्लरी में डिप करेंगे और जितना एक्स्ट्रा है ये स्लरी उसको निकाल लेंगे और इसको गरम तेल में फ्राई करेंगे। तो देखिए पहले से हम तेल गरम कर लिए हैं, उसको फ्राई कर लेंगे। सारे नाश्ते को इसी तरीके से डिप करके उसमें डाल देंगे तेल में। और गैस का फ्लेम हमें पहले हाई रखना है, बाद में जब सारा नाश्ता डाल देंगे तो गैस का फ्लेम हमें मीडियम कर लेना है। और उलट पलट के गोल्डन होने तक इसे हमें फ्राई कर लेना है। तो देखिए अच्छे से सिक चुका है दोनों साइड से और ये काफ़ी क्रिस्पी एकदम करारा हो गया है हमारा नाश्ता। अब इसको हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो देखिए बनाना कितना आसान है, बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो जाता है। अब इसको देखिए प्लेट में सारे नाश्ते को निकाल लेंगे और इसको टोमेटो केचप के साथ या अपने किसी भी पसंद की चटनी के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। आपको हमारी रेसिपी कैसी लग रही है एक बार हमारे साथ शेयर ज़रूर करिएगा। और ये नाश्ता सबको घर में हर किसी को पसंद आने वाला है, बच्चे बड़े सबको पसंद आने वाला है। एक बार ये नाश्ता आप बना लिए तो आप बाज़ार से पकौड़ी और कचौड़ी खाना भूल जाएंगे। तो देखिए ऊपर और अंदर से काफ़ी क्रिस्पी ये नाश्ता बना है। आप इसे बच्चों को दे सकते हैं, बच्चों को खूब पसंद आने वाला है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी।